लंच के बाद के समय को मैं हमेशा अपने पेंडिंग कामों को पूरा करने के लिए यूज़ करती हूँ और थोड़ा सा टाइम निकालती हूँ अपने लिए। आज थोड़ा टाइम निकाला है अन्वेषा के लिए और थोड़ा टाइम निकाला है ठाकुर जी के लिए, क्योंकि ठाकुर जी के जो लड्डू हैं वो ख़त्म हो गए थे तो सोचा उनको बना लिया जाए। तो ठाकुर जी के लड्डू बनाए, उसके बाद में अपने लिए एक कप चाय बनाई, अन्वेषा के लिए बनाया दलिया, क्योंकि उसको आजकल दलिया बड़ा पसंद आ रहा है तो दलिया उसके लिए बनाया, बना करके मैंने ट्रांसफ़र करके रख दिया है। और इसके साथ ही साथ उसको शाम को खाना है केक, तो आज मैं केक बना रही हूँ स्ट्रॉबेरी वाला, और उसके साथ में उसमें होंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट, यानी फ्रूट एंड नट वाला केक है लेकिन स्ट्रॉबेरी की फ्लेवर के साथ में, और साथ ही साथ उसके अंदर आएगा बहुत ही ज़्यादा टेस्ट, क्योंकि मैं इसके अंदर मिला रही हूँ थोड़ा सा मिल्क मेड भी। तो ये मैंने अन्वेषा को पता नहीं था कि मैं क्या बना रही हूँ, ये सरप्राइज़ है, लेकिन उसने <laughs> आकर के देख लिया। क्या होता है ना कि बच्चों से कोई भी चीज़ छुप नहीं सकती। जब मैं बना रही थी तो वो अपना काम कर रही थी, होमवर्क, लेकिन जब उसे पता चला कि मैं उसके लिए केक बना रही हूँ, उसे लगा कि मैं और कामों में लगी हूँ, नॉर्मली जैसे किचन के कामों में लगती हूँ। अचानक से उसने आकर के देखा केक बन रहा है तो खुश हो गई। तो बच्चों की यही वाली खुशी जो होती है ना, वो हज़ार वाट की जो एनर्जी होती है ना, वो दे देती है। तो मुझे तो बहुत अच्छा लगता है। तो मैंने उसके लिए ये फाइनली केक बनाया और ये देखिए कुछ इस तरीके से लग रहा है। इसमें मैंने कोई भी फूड कलर नहीं डाला है, क्योंकि इसके अंदर मैंने स्ट्रॉबेरी को बिल्कुल चर्न किया था अच्छे से, और इसमें कलर फ्लेवर दोनों ही बहुत अच्छे आ रहे थे। फ़िलहाल मैंने 180 डिग्री पर इसको बेक करने के लिए रख दिया मैंने 30 मिनट के लिए। ये दलिया बन कर के तैयार हो गया, लड्डू भी मैंने बना लिए हैं। ये देखिए थोड़े थोड़े से ही बनाती हूँ मैं, बहुत ज़्यादा तो नहीं बनाती। फ़िलहाल आज आपके साथ में शेयर करूँगी एक स्टिचिंग रिलेटेड वीडियो, जो कि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत प्रोजेक्ट हम बनाने वाले हैं Jute Fabric से, और उसके ऊपर करेंगे एम्ब्रॉयडरी भी। तो केक मेरा बन करके रेडी हो गया। इसको मैंने थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने के लिए दिया और उसके बाद में इसको थोड़ा सा डीमोल्ड करके कट करके और इसको स्टोर करके रख दूंगी। जब अन्वेषा को खाना होगा तो वो अपने हिसाब से कट करके खा लेगी। ये देखिए कुछ इस तरीके से आया है, काफ़ी स्पॉन्जी, काफ़ी सॉफ्ट और फ्लफ़ी सा केक ये बन करके आया है, लेकिन खाने में भी उतना ही यम्मी था।
मुझे ऐसा लगता है कि छोटी-छोटी भूख के लिए जब हम बाज़ार के ऊपर डिपेंडेंट हो जाते हैं तो इस तरह की चीज़ें कम ट्राई करते हैं, लेकिन थोड़ा सा टाइम दे करके अगर ये चीज़ें बना करके रखेंगे तो हाइजीनिकली भी अच्छी होती है, किफ़ायती भी होती हैं और घर की बनाई हुई चीज़ों में प्यार भी तो होता है, जिससे उनका टेस्ट दुगना हो जाता है।
आज तो सारा दिन किचन में ही निकल गया है और अभी शाम हो रही है, लगभग छः बजने वाले हैं, अभी शाम हुई नहीं है, मतलब छः बजे नहीं है पूरे। तो अभी मैं दस मिनट के लिए बैल्कनी में आकर के बैठी हूँ। छोटी सी बैल्कनी है लेकिन बहुत सुंदर सुंदर फूल खिले हैं इधर, और हिबिस्कस के दो कलर हैं और दोनों के ही फूल खिल रहे हैं बहुत अच्छे। तो अच्छा लगता है थोड़ी देर यहाँ पर बैठना। अभी बनाऊँगी कुछ इंटरेस्टिंग सी चीज़ें और बनाऊँगी थोड़ी सी कढ़ाई, थोड़ी सी पेंटिंग, और देखती हूँ अभी क्या-क्या बनाऊँगी, क्योंकि जो प्रोजेक्ट मैंने बनाने हैं ना वो मेरे माइंड में है, लेकिन क्या करूँगी या क्या अच्छा लगेगा वो उसके ऊपर करने के बाद ही पता चलेगा। और यहाँ पर ना पीली मक्खी घूम रही है, मुझे डर लग रहा है कि कहीं काट ना ले। चलिए अंदर चल।
आज खिला है ऑरेंज और पिंक दोनों ही हिबिस्कस, साथ ही ये बोगनविला। तो मैं आ गई अंदर और अभी मैं यहाँ पर एक जो प्रोजेक्ट बना रही हूँ वो मेरे पास लेफ़्ट ओवर फैब्रिक था। जब मैंने ये कुशन बनाए थे, आप सबके साथ में शेयर किए थे, मैंने सोफ़ा का कवर बनाया था और कुशन कवर भी बनाए थे। तो मैं फैब्रिक परचेज़ करके लेके आई थी जूट सिल्क का, तो उसी में से ये बच गया था। ये देखिए, ये DIY मैंने किया था कुशन कवर को और आप सबके साथ में शेयर भी किया था। बाय the way, अगर आपने नहीं चेक किए हैं तो मेरी स्टिचिंग वाली प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करिएगा, आपको बहुत सारे आइडियाज़ मिलेंगे। तो मैंने उसी फैब्रिक में से, मेरे पास काफ़ी सारा फैब्रिक ये बच गया था, मैं थोड़ा सा ज़्यादा लेकर के आई थी। तो अभी मैं क्या कर रही हूँ, लगभग ट्वेंटी बाय ट्वेंटी का मैंने ये फैब्रिक पीस लिया है, जिसमें एक तरफ से ये थोड़ा चौड़ा था और एक तरफ थोड़ा सा ट्वेंटी थ्री था और एक तरफ था ट्वेंटी। तो मैंने ट्वेंटी बाय ट्वेंटी कर लिया है दोनों साइड से इसको, और इतनी स्ट्रिप जो बची थी उसको मैं अलग से करके कट कर दूँगी, तो बिल्कुल इक्वल मुझे मिल जाएगा। और ऐसा मैं दो पीस एक साथ रख रही हूँ और उसके बाद में कट कर रही हूँ, यानी कि दो पीस को, फैब्रिक पीसेस को मैंने एक साथ रख लिया है और उसके बाद में मैंने इसको कट कर लिया है। कट करने के बाद में मैंने दोनों पीसेस को अलग-अलग कर लिया है और एक स्केच पेन की हेल्प से इसके ऊपर रैंडम डिज़ाइन मैं ड्रॉ कर रही हूँ। एक के ऊपर मैंने किए हैं फ्लावर्स ड्रॉ और थोड़ी-थोड़ी सी टहनियाँ भी ड्रॉ कर दी हैं और बहुत ही सिंपल और इजी सा डिज़ाइन डाला है जो कि कोई भी डाल सकता है। और दूसरे के ऊपर मैंने कुछ इस तरीके का पैटर्न किया है, हाफ मून या रेनबो कलर या फिर आप जो भी इसको कहें, मैंने फ़िलहाल दोनों के ऊपर अलग-अलग डिज़ाइन किया है। उसके बाद में मैंने ये लिए हैं एंकर के थ्रेड आते हैं, ये पाँच रुपये की लच्छी होती है। ज़रूरी नहीं है आप एंकर के ही लें, इस तरह की एम्ब्रॉयडरी वाला थ्रेड आपको फाइव रुपीज़ में मिल जाता है। तो इसको मैंने क्या किया, ये काफ़ी चौड़ा होता है, मैंने जितना चौड़ाई में आता है उसी चौड़ाई को लेकर के सुई के अंदर मैंने पिरो लिया है और डबल कर लिया है। और इससे हम करेंगे चेन स्टिच। चेन स्टिच बहुत ही सिंपल वाली कढ़ाई होती है, बहुत ही आसान होती है। बस हमें सुई को इस तरीके से इसके अंदर से निकालते जाना है, छोटे-छोटे टाके लेते जाना है। जितने छोटे टाके लेंगे उतना ज़्यादा खूबसूरत कढ़ाई आएगी, जितने लंबे टाके लेंगे कढ़ाई की सुंदरता में उतनी ही कमी आती जाएगी और फिनिशिंग नहीं आएगी। तो अगर आप चेन स्टिच जानते हैं फिर तो आपको पता रहेगा, अगर आप नहीं जानते हैं तो ये टिप ज़रूर फॉलो कीजिएगा। तो ये देखिए इस तरीके से करते हुए मैंने पहले एक सर्कल को, हाफ सर्कल को पूरा एम्ब्रॉयडरी कर ली और इसको मैंने नीचे के साइड में कर दिया और नीचे गांठ लगा दी। इसी तरीके से करते हुए अलग-अलग धागों से मैंने पूरा डिज़ाइन बना लिया। अब बारी थी इस वाले पैटर्न की। इस पैटर्न को भी मैं चेन स्टिच की हेल्प से सिंपल वाली एम्ब्रॉयडरी कर लूँगी।
सो फाइनली दोनों पीसेस के ऊपर एम्ब्रॉयडरी हो गई है और ये इस तरीके से लग रही है, आप देख सकते हैं यहाँ पर पास से। और दूसरी वाले पीस के ऊपर जो हुई है वो कुछ इस तरीके से हुई है, ठीक है। ये ठीक हो जाएगा, अभी मैं करूँगी। और इस तरीके से एम्ब्रॉयडरी करके हम वैसे तो कुछ भी बना सकते हैं, बहुत सारे ऑप्शन हैं क्या क्या बना सकते हैं वो आगे आने वाले वीडियोस में मैं आपके साथ में शेयर करूँगी। काफ़ी सारे नए और इंटरेस्टिंग से आइडियाज़ स्टिचिंग रिलेटेड मेरे माइंड में हैं जो कि मैं आपके साथ में आगे आगे शेयर करूँगी। फ़िलहाल इसमें टाइम काफ़ी लगा है लेकिन बना बहुत सुंदर है और बनेगा, आगे जो भी बनाऊंगी वो भी सुंदर बनेगा, है ना। अच्छा, कुछ फ्रेंड मुझे बोल रहे थे डीआईवाई वीडियो को लेकर के कि जो भी मैं डीआईवाई बनाती हूँ वो मुझे, अ, उनको भी गिफ्ट करूँ। तो जितने भी मेरे ट्राई सिटी से फ्रेंड हैं देख रहे हैं मुझे, तो वो अगर मेरे गिफ्ट लेना चाहते हैं तो मुझे डीएम करें इंस्टाग्राम पर। इंस्टा आईडी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी और स्क्रीन पर भी शो हो जाएगी।
तो एम्ब्रॉयडरी के बाद में मैंने यहाँ पर लिए हैं लगभग आधा मीटर के करीबन ये ली है मैंने पेस्टिंग। और पेस्टिंग इस तरीके की होती है, एक तरफ से शाइनी और दूसरी तरफ से थोड़ा मैट फिनिश में। तो शाइनिंग वाले पीस को हमने इसके ऊपर इस तरीके से रखेंगे, यानी कि शाइनिंग वाला पार्ट जो है वो अंदर के साइड में और जो मैट वाला पार्ट था उसको बाहर के साइड में रख करके मैंने गरम आयरन इसके ऊपर की थी, जिससे कि ये पेस्टिंग इसके ऊपर अच्छे से चिपक गई। अब चिपकने के बाद में इन पीसेस को मैंने दोनों को बराबर से इवन कर लिया है चारों तरफ से, क्योंकि ये थोड़े बहुत इसके धागे से निकल रहे थे जो कि अच्छे नहीं लग रहे थे, तो मैंने इसको चारों तरफ से यहाँ से इवन कर लिया है, लंबाई और चौड़ाई दोनों में। अब इसके बराबर के मैंने दो पीसेस और कट कर लिए हैं। मेरे पास ये कलर के पीस थे, मरून कलर के, तो मैंने इनको किया है। अगर आप वाइट लगाना चाहें तो आप वाइट लगा सकते हैं। अब करना क्या है, उसको पीसेस को तो मैंने अलग रख दिया। इन दोनों टुकड़ों के एक एक साइड के किनारे मैंने जस्ट ऐसी रैंडमली फोल्ड कर लिए हैं।
दोनों टुकड़ों को फोल्ड करने के बाद में दो स्ट्रैप बनाए हैं मैंने यहाँ पर और इन दो स्ट्रैप को इस तरीके से मैंने यहाँ पर फिक्स कर लिया। फिक्स करने के बाद में इस तरीके से ये जो फैब्रिक हमने अलग से कट किया था उसको मैंने पहले ऊपर के साइड से फोल्ड कर लिया थोड़ा सा और यहाँ पर एक सिलाई लगा दूँगी। जस्ट सिंपल सी एक एक सिलाई दोनों पीसेस के ऊपर अलग अलग करके लगा देनी है। आप देखेंगे बस इसको जस्ट इस तरीके से सिल देना है। मैंने दोनों पीसेस के ऊपर सिल दिया और सिलने के बाद में इन दोनों फैब्रिक पीसेस को हम करेंगे उल्टा, यानी कि सीधा वाला पोर्शन जो है वो अंदर के साइड में रहना चाहिए और यहाँ पर इस तरीके से करके बिल्कुल चारों तरफ से पूरे फैब्रिक के ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। थोड़ा सा फैब्रिक का कॉर्नर मैंने छोड़ दिया, ये देखिए यहाँ से भी सिलाई लगा दी मैंने और इतना पोर्शन मैंने छोड़ दिया, बाकी तीन तरफ से मैंने अच्छे से सिलाई लगा दी मजबूती के साथ में। अब जो हमने पोर्शन छोड़ा है ना ये वाला, इधर से हम पूरे जो फैब्रिक को सीधा कर लेंगे। अब देखिए मैंने यहाँ पर इसके अंदर ना कोई पॉकेट नहीं लगाई और ना ही मैंने ज़िप लगाई है। अगर आप पॉकेट या ज़िप लगाना चाहें तो ये मरून वाले फैब्रिक को अटैच करने से पहले ही इसके अंदर ज़िप भी लगेगी और पॉकेट भी लगेगी। ये देखिए मैंने सीधा कर लिया और सीधा करने के बाद में इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर भी हम स्टिचिंग कर देंगे। स्टिचिंग करने के बाद में ये अंदर के साइड में डाल देंगे और तैयार हो गया हमारा प्रोजेक्ट, जो कि बनाया है मैंने एक टोट बैग। आजकल टोट बैग काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में है और मैंने इसके अंदर ज़िप नहीं लगाई है, एक्स्ट्रा वाले धागे जो हैं उनको मैंने कट कर दिया है।
सो, दोस्तों फाइनली बहुत टाइम लग गया, लेकिन मेरा प्रोजेक्ट बन करके तैयार हो गया और आउटकम इतना ज़्यादा खूबसूरत आया ना कि मुझे जितना टाइम लगा ना वो बिल्कुल भी महसूस नहीं हो रहा है। और इसको अभी आप मार्केट वगैरह बिल्कुल शान से लेकर के जा सकते हैं, इतना खूबसूरत लग रहा है। मैंने तो इसमें पॉकेट वगैरह नहीं लगाई, ज़िप नहीं लगाई है, लेकिन अगर आप लगाना चाहें तो लगा सकते हैं। और ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है, मेरे सूट के साथ में ना अच्छे से फ्लॉन्ट कर पाऊँगी मैं इस टोट बैग को। और आपको पता रहेगा कि टोट बैग और एक छोटे वाले बैग दोनों ही आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में हैं, फैशनेबल भी हैं और बहुत ही स्टाइलिश से लगते हैं। तो ये देखिए घर पर बना लिया, ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है और काफ़ी स्पेशियस भी है। ये देखिए अब मैंने इसको दोनों तरफ से यूज़ करने के लिए बनाया, कभी इधर से यूज़ कर सकते हैं, कभी इधर से यूज़ कर सकते हैं। और अगर इसके ऊपर यहाँ पर थोड़ा सा जो बेल्ट होती है ना, लेदर बेल्ट, उसका पीस काट करके यहाँ पे स्टिच कर दें और कोई भी ब्रांड का नहीं <laughs> लगा दें या किसी भी पुराने पर्स का अगर आप यहाँ पर चिपका देंगे ना तो कोई बिल्कुल भी जज नहीं कर पाएगा कि ये मार्केट से नहीं परचेज़ किया है, घर पर बनाया है। बहरहाल दोस्तों अगर ये बिल्कुल भी थोड़ा सा भी पसंद आया ना, बिल्कुल भी नहीं, <laughs> थोड़ा सा भी पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। और आज का वीडियो इतना ही था, आशा करती हूँ आपने एंजॉय किया होगा। लाइक ज़रूर करना। मैं आपसे जल्दी मिलूंगी एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए BE Happy Be Active, अपना ख्याल रखिए और मस्त रहिए। अब बैग तो बना लिया है, चलो शॉपिंग करके आते हैं थोड़ी सी।